आजम बनाएंगे वाय चुड़वा जो पोहा भी बुलते हैं ये वाय चुड़वा ड्राइफ्रूट्स में बनाएंगे आजम बनाएंगे बनाएं पाजू, बादम, किश्मीशे तोरा करी लीव और ये पुटैटोस को बाइटोस को वाश करके अच्छा नमक शकर हैं अब इसको फ्राइटोस को बारी कटकर इसको ड्रीफ राइट अच्छा करण्ची हो गई है इसमें कुछ भी नमक बहरा नहीं दाले अब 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 इसमें धी लैजटोस करणें में करणें जब काराम हमेंैं और जबें भी उन्दोस करणें किश्मेस बहुत जब इससे प्राक यह आ यजिज़ हो जड़ी तक थोड़ा साभका रगल मीलेटोस कर लें तो सब्सक्राइब दबाय प्रलाई हो अबनर निकाले बारु आज बानादी और चुछ वो गोल्डन प्राइग करेंगें एक प्राइग काटीकित चुर्वा प्राइग करने प्राइब ज्यादा फ्राइदें करना कुंको सिर्व करवा फर्माजाता है थोड़ा सा लाइच ब्राउन होते ही निकाल नहींगा तोड़ी से धल्दे दाल देंगे धल्दे दालते ही थोड़ा चुरुआ दाल देंगे पाने गीम करने चल्दे करियो तो मैंशाला से तक फड़ादा तक आलता ही पागिर 2प्दे मिlles देंगे आलता ही पागिवे इसको विकाली हो गया देखिए अच्छा सा यह बहुत जल्दी फ्राई होता है देखिए अच्छा सा फ्राई हो गया हुरम कि एकनोचा साफ है कि हुए गए ऩल्द धर यहांत में नहीं को दोज़ना हो गज़नगे था अग्तस है इसको भालेगी फ्राई को बहुत है ताय कि भाल में ने जिल ङ्ट्यूण यह लिआ समय को चाहिएए करी लीप इंसारों करन केते हैं मूंस के पर बारिक बिचा बखलाे, आप नूमा, अचज़ेड़ी है इस पुरी आप्परशना fashion यसे ने पविश्क नहीं, श्किया बड़ां तब हो ज़दी शभी खाल, आप बाइज यान या नी न किती बाबागे, ऑनको फ्रस्तक्शा यान सी चेना कि यह आप लोग अगर पसन आ रहा तो यह दाल सकती ऑप्षनल है अगर नहीं तो आपकी मर्जी नहीं दाले भी तो चलता यह मीची नम्मक आपके टेस्ट के साफ से दाले है मीची नम्मक शक्कर है यह भी आट कर देंगे कि इस तुछा सा मिक्स कर देंगे कि अगर बाहर से भी बहुत मज़े का बना तेस्ट कर देखिए अगर आपको इस पे नम्मक शक्री आपके टेस्ट के साफ से दाले है अगर कम भी रहा तो अभी भी आट कर सकते इसको अब इसके साथ अपन कुछ ड्रिंक बना लेंगे बादम केसर मिल्क बना लेंगे इसके साथ अभी वह बहुत चल्दी बनकर रेडी हो जाता है अभी वह बनाएंगे बादम केसर मिल्क के लिए 1 लीटर मिल्क है ड्राइफ्रूट्स है ड्राइफ्रूट्स का पॉडर बनाएंगे केसर है थोड़ा सा केसर भी आट करके अच्छा सा बॉइल कर लेंगे इसको अच्छा पका देंगे केसर में ड्राइफ्रूट्स केसर मिल्क शुगर दानेंगे इ अच्छा सा मिल्क बॉइल हो गया है कि 20-25 मिर्स अच्छा सा बॉइल है दिना इसको स्लो फ्लेम पर थोड़ा सा केसर दाल कर अच्छा सा पकाएंगे इसको करती कि झांटेता है को में जो जबान ही आपको वो ड्राइफ्रोट्स ने ड्रैनल करें तो चाहिए है कि ज़्याद आप ग्रैПवेश के यह आड़ शुगर आइट करेंगे आप शुगर आपके टेस्ट के हिसाब से आइट करें एक वन टेबल स्वन मिल्क मेंट आइट करें यह ओप्ष्णल है अगर आपको इसका टेस्ट नहीं पसन आता तो आप यह मत दाल यह जरूरी नहीं है दालना इसे क्रीमी टेक्स्टर लाता इसलिए में मिल्कमेट आट करें इसमें अगर आप मिल्कमेट डालना चाह रहें अपरा कम कर लीजिए यह बहुत ही मज़ेका बहुत ही मज़ेका बनता यह बादम के सर का मिल के बहुत मज़ेका बनता इसमें में कलर आने के लिए थोड़ा सा हल्दी एड़ करें हल्दी से अच्छा कलर आता इसका देखिए हल्दी दालने से अच्छा सा कलर आ गया और यह हल्दी पीना भी अपने हो अच्छा है यह जो करोना का चल रहा है उसमें हल्दी दूद दाल पर अच्छा सा पका के आप बच्चों को दे सकते बड़े भी पी सकते यह हल्दी भी कि हेलिंग दाली में 6 जलि दालने छाल्डर कि लिवेंieran ार्दी करेची केसर 0 7 की्धा में अब इसम नावा आधा अभानी डॉल्डश ऑल नाब उसका है रेडी हो गया यह द्राइफ्रोर्स चुरवा रेडी हो गया बादम के सार मिल्क भी रेडी है उसमें अपन थोड़ा सा ड्राइफ्रोर्स के पॉर्डर जो अपन बनाते हूँ थोड़ा सा स्प्रिंग में कर लेंगे इसमें तो थोड़े सा पिष्टे का पॉडर भी है पिष्टा पॉडर भी बना लिए थोड़ा सा इसमें अट कर लेंगे मशाला से यह बहुत मजी का होता आप लोग यह जुरूर बना कर बच्चों को दीजिए यह जो मिल्क है केसर बादम मिल्क यह कोई आप लोग बना कर देली या दो दीन में एक बार कैसा में बना कर दीजिए विच्चों को यह बहुत टेस्टी बिरहता हो यह बहुत है यह में आप लोग को मेरे रेसिपी पसन आय तो आप लग जरूर शेर कमेंट सब्स्क्राइब करिए अल्लाहाफीज कर दो दो कर दो कर दो दो कर दो union झाल